So hello everyone, I am Parth, I am a NEET All India ranker with All India ranker 223। आज की वीडियो में हम सेल डिस्कस करेंगे, सेल का एक एक पॉइंट NCERT का अगले कुछ मिनटों के अंदर आपके गुजर रहा होगा आपके आंखों के सामने से। इस वीडियो को एकदम ध्यान से फोकस के साथ देखना अगर तुम्हें सेल रिवाइज करना है। मैं एक्टिव रिकॉल के थ्रू अपनी बायोहैक के बुक से, बायोहैक के नोट से तुम्हें ये रिवाइज करा रहा हूँ। और जैसा अगर तुम रिवाइज करते आए हो, ये बहुत ही फास्ट और इफिशिएंट मैनर में तुम्हारा रिवीजन होता होगा। तो स्टार्ट करते हैं यार फुल जोश के साथ आज के सेशन को। लेट्स गो। पहला question, the physiochemical approach to study and understand living organism is, क्या बोलते हैं? Reductionist biology. Dash discovered the triple helical structure of collagen, कौन थे? जी एन रामाचंद्रन जी थे। Dash first and described a life cell, कौन लोग थे जी? Antonie van Leeuwenhoek. Cell was first seen by कौन? Robert Hooke. Dash discovered the nucleus, Robert Brown ji ने किया था। याद रखें कभी भी कंफ्यूज ना हो। सेल पहली बार देखा गया था रॉबर्ट हुक, और ब्राउन कलर का न्यूक्लियस होता है इसलिए रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस को डिस्कवर किया। मैथिस शील्डन वॉज अ जर्मन या ब्रिटिश, और जूलॉजिस्ट था या बॉटनिस्ट था? तो सबसे पहली बात तो जर्मन था और बॉटनिस्ट था। ट्रिक क्या है इसका? बी के साथ बी नहीं आता, ब्रिटिश के साथ बॉटनिस्ट नहीं आता, तो जर्मन बॉटनिस्ट होगा और ब्रिटिश जूलॉजिस्ट होगा। ठीक, तो अब हमारे थ्रोडे शॉन के बचे, ये बचे हमारे ब्रिटिश जूलॉजिस्ट। अब इसमें एक चीज ध्यान रखनी है कि जो हमारे शॉन थे, इसमें कंफ्यूज जाते हैं बच्चे कि भैया शॉन जूलॉजिस्ट था या शील्डन जूलॉजिस्ट था। तो शॉन सेल हमारे को पता है हमारी नर्व में प्रेजेंट होता है, जो कि हमें जूलॉजी में पढ़ाया जाता है, तो इसलिए शॉन जो है वो जूलॉजिस्ट होता है। अब जो जूलॉजिस्ट होता है वो ऑब्वियसली वो बी के साथ जाएगा, क्योंकि बी दो बार नहीं आएगा। तो हमें इस तरीके से याद हो गया कि Schleiden is German botanist and Schwann is a British zoologist. Dash propose that the bodies of animal and plant are composed of cells and products of cells. कौन साहब ने बोला था? श्वान साहब ने बोला था। Cell theory was given by Schleiden and Schwann. Dash was explain that new cells are formed from pre existing cells. Rudolf Virchow, जिन्होंने 1855 में ये बात बताई थी। Omni cellula e cellula was given by Rudolf Virchow 1855। ये वीडियो अगर तुम दो बार देख लेते हो ना, बिलीव मी एक एक पॉइंट तुम्हारा कवर हो जाएगा, तुम्हें बिल्कुल दिमाग में फिट हो जाएगा NCERT, ये मेरी गारंटी है। एक बार इस वीडियो को देखोगे तो तुम्हारे को पता चलेगा कि अच्छा मुझे ये आता है, ये नहीं आता है। दूसरी बार देखोगे तो जो तुम्हें नहीं आता था ना वो भी तुम्हें याद हो जाएगा। और इस तरीके से तुम बहुत अच्छा रिवीजन कर सकते हो। बिलीव मी अच्छे से यूज करो यार वीडियोस को, बहुत मेहनत लगती है बनाने में, तो बढ़िया से यूज करो। Main arena of cellular activities in cell is क्या है? साइटोप्लाज्म, जो कि NEET में आ चुका है।
Prokaryotes have membrane bound organelles, answer is false, non membranous होती हैं। Microbodies are present in prokaryotes, ऐसा होता है क्या? आंसर इज फॉल्स, एब्सेंट होती हैं। Ribosomes are non membranous bound organelles, सही बात है क्या? आंसर इज बिल्कुल सही बात है, ट्रू है। Organelles in which ribosomes are found कौन सी कौन सी हैं? Rough E R, R E R जिसको बोलते हैं, chloroplast and mitochondria. Two non membrane bound organelle are कौन कौन सी है? राइबोसोम एंड सेंट्रोसोम, ठीक है, सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम हेल्प इन किसमें? सेल डिवीजन में हेल्प करता है। Mycoplasma are only dash in length, कितनी लेंथ होती है माइकोप्लाज्मा की? 0.3 म्यू मीटर होती है। जनरली बैक्टीरिया लेंथ कितनी होती है? 3 to 5 mu metre. The largest isolated single cell is ostrich का एग, ठीक। Human red blood cell are about कितने इन डायमीटर? तो 7 म्यू मीटर डायमीटर में होते हैं। साइज ऑफ वायरस क्या होता है दोस्त? साइज ऑफ वायरस इज और 0.02 से लेके 0.2 mu metre. Size of PPLO जो NEET 2020 में पूछा गया था 0.1 म्यू मीटर होता है। Size of typical eukaryotic cell 10 to 20, हमारा को 10 टू 20, ठीक, 10 to 20 mu metre. Prokaryotic cell are represented by कौन से चार, अ, अ, लोग हैं? तो बैक्टीरिया, फिर बीजीए ब्लू ग्रीन एल्गी, फिर माइकोप्लाज्मा और पीपीएलओ प्लूरोन्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, ये चारों कंस्टिट्यूट करते हैं prokaryotes. Eukaryotes multiply more rapidly than prokaryotes, answer is false. Prokaryote क्योंकि छोटे होते हैं, ठीक है, थोड़ा बोलेंगे सस्ते होते हैं, तो जल्दी जल्दी रेप्लिकेट करना भी इनके लिए आसान होता है। The four basic shapes of bacteria are, तो हमें ये पढ़ा हुआ है, मैं रिवाइज, रिवाइज कराऊंगा, बे-, बेसिलाई, कोकस, विब्रियो और spirillum. Cell wall is present in all except mycoplasma. Small extra chromosomal DNA is called plasmid DNA. Plasmid DNA confirm certain unique क्या? Phenotypic characters, example antibiotic resistance, ये सब प्लाज्मिड हमारा जो है कन्फर करता है। जिसके पास एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस वाला प्लाज्मिड है वो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो जाएगा। 32 dash is use to monitor bacterial transformation with foreign DNA, कौन यूज करा जाता है? यस, प्लाज्मिड डीएनए को यूज करा जाता है। Prokaryotes have something unique in the form of inclusions, inclusions के फॉर्म में कुछ अल-, अलग चीज होती है। Specialized differentiated form of cell membrane called dash is characteristic of dash. Mesosome is characteristic of prokaryotes. Prokaryotes have chemically complex envelope, सही है क्या? बिल्कुल। 3 layers of cell envelope consist of outermost glycocalyx होता है, ठीक है, सेल वॉल होती है और प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है। All the 3 layer together act as a protective unit. Staining procedure developed by dash divide bacteria into two categories. कौन कौन सी?
तो आंसर इज ग्राम जो है हम डेवलप करते हैं, जो कि ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव, इन दो कैटेगरीज में इसमें डिवाइड करा जाता है। लूज शीथ ग्लाइकोकैलिक्स को हम क्या बोलते हैं? आंसर इज स्लाइम लेयर बोलते हैं। थिक एंड टफ ग्लाइकोकैलिक्स को हम बोलते हैं कैप्सूल, जो मेजरली पैथोजेनिक ऑर्गेनिज्म में बहुत प्रेजेंट होता है। सेल वॉल के फंक्शन क्या होते हैं? दो फंक्शन होते हैं। एक होता है determine the shape of the cell, shape determine करेगा। दूसरा provide strong structural support, structural support देता है। Prokaryotic membrane is structurally similar to eukaryotes, सही है क्या? आंसर इज ट्रू। अब बोलोगे भैया ये क्या बात हुई है, तो कोई मतलब नहीं है, लेकिन ये NCERT की लाइन है, हम कुछ नहीं कर सकते। Extension of plasma membrane three forms are, क्या क्या हो सकते हैं? या तो वेसाइकल हो सकता है, या ट्यूब्यूल हो सकता है, या लैमेले हो सकता है। मीजोसोम हेल्प इन, किन सात चीजों में मीजोसोम हेल्प करती है, सुनते जाना। सेल वॉल की फॉर्मेशन, सेल वॉल की फॉर्मेशन, ठीक, डीएनए को रेप्लिकेट कराना, डिस्ट्रीब्यूशन इनटू डॉटर सेल में, ठीक है, डीएनए रेप्लिकेट करके डिस्ट्रीब्यूट कराना डॉटर सेल में, रेस्पिरेशन कराना, सिक्रीशन कराना, increase surface area of the plasma membrane and enzymatic content भी ये, अ, हार्बर करता है, ठीक है। तो ये सात इसके पॉइंट हैं। In dash other membranous extraction into cytoplasm is present called dash which contain dash. तो इन किन लोगों में? साइनोबैक्टीरिया में, साइनोबैक्टीरिया में other membrane extraction into cytoplasm is present, इनको हम क्या बोलते हैं? इनको हम बोलते हैं chromatophores, chromatophores which contain pigments. Bacterial flagella के तीन पार्ट होते हैं, filamental, hook and basal body. Longest portion out of three is कौन सा होता है जी? फिलामेंट होगा। Cilia is absent in bacteria, answer is true. Cilia नहीं होती है बैक्टीरिया में, केवल फ्लैजिला होते हैं। Dash are elongated tubular structure made of a special protein. Elongated है, ट्यूबुलर है, स्पेशल प्रोटीन का बना हुआ है, क्या है जी? Pili. Dash are small bristles like fibre sprouting out of the cell, कौन होते हैं? फिम्ब्रे होते हैं, ठीक है, फिम्ब्रे तुम समझते हो ऐसे ऐसे। Pili help to attach bacteria to rocks and streams and host tissues, सही है क्या? आंसर इज फॉल्स। ये फिम्ब्रे का काम होता है, वो इस तरीके से पकड़ के ना दबोच लेता है। राइबोसोम का साइज क्या है? राइबोसोम का साइज क्या होता है? पंद्रह नैनोमीटर से लेके बीस नैनोमीटर राइबोसोम का साइज होता है। राइबोसोम यूनिट इन प्रोकैरियोट्स क्या होगी? फिफ्टी एस एंड थर्टी एस।
टोटल मिला के सेवेंटी एस बनाएगा। Ribosome attach to single mRNA and form a chain called dash और डैश। तो ये NEET में आ चुका है बहुत बारी, पॉलीराइबोसोम या पॉलीजोम बोलते हैं इसको। Reserve food material is stored as inclusion body. Inclusion body are bound by membrane, answer is false, अभी हमने पढ़ा था। एग्जाम्पल ऑफ इंक्लूजन बॉडी, तीन एग्जाम्पल कौन से हैं? Phosphate granule, cyanophycin granule and glycogen granule. Gas vacuoles are found in किन तीन लोगों में? Blue, green, purple and green photosynthetic bacteria. तो पहले तो हमारा ब्लू ग्रीन हुआ, फिर अकेला ग्रीन खुद हो जाएगा और फिर पर्पल हो जाएगा। यूकैरियोटिक सेल की बात करते हैं। Extensive compartmentalisation is seen in eukaryotes, simple बात है। Organelles present in animal cell but absent in plant cell कौन से होते हैं? कौन से होते हैं? सेंट्रियोल। सेंट्रियोल एक ऐसा ऑर्गेनल है। Detail structure of the membrane was studied only after the advent of electron microscope. ठीक, electron microscope. The cell wall are composed of dash with their polar head towards the outer या इनर साइड। तो लिपिड्स के बने होते हैं, विद पोलर हेड कहाँ पे होता है? आउटर साइड होता है। ठीक, lipid component mainly consist of क्या? Phosphoglyceride, phosphoglycerides. Erythrocyte of dash has approx dash protein and dash lipid. तो एरिथ्रोसाइट ऑफ ह्यूमन जो है उसमें हमारे पास अप्रोक्सीमेटली 52% प्रोटीन और 40% लिपिड होता है। On the basis of dash the two types of membrane protein are. तो two type of membrane protein on the basis of ease of extraction, ease of extraction, ठीक है, कौन कौन से हैं? एक तो है इंटीग्रल प्रोटीन, एक होता है हमारा पेरिफेरल प्रोटीन। अच्छा, इसमें एक बात ध्यान रखेंगे, ये वाला क्वेश्चन में कई बच्चे गड़बड़ कर देते हैं, वो सोचते हैं कि अच्छा हमारी मेम्ब्रेन तो लिपिड की बनी है तो मतलब लिपिड ज़्यादा होता होगा, लेकिन याद रखें 52% प्रोटीन होता है, 40% ही केवल लिपिड होता है। ठीक, प्रोटीन का एक बहुत बड़ा रोल है जो कि दो टाइप का होता है, इंटीग्रल प्रोटीन और peripheral protein. Integral protein are only partially buried in the membrane. Answer is false. Partially भी हो सकता है और टोटली भी हो सकता है। जैसे पार्शियली मतलब जैसे ये तो टोटली बरीड है, ठीक, दोनों एक तरीके से चैनल ही बना देगा, ये, ये भी एक चैनल बना देगा। कुछ होते हैं जो बीच में ही खत्म हो जाते हैं। ठीक, fluid mosaic model was given by whom and in which year? किसने दिया था? सिंगर एंड निकोलसन। कौन से साल में? 1972, अभी आया थोड़े दिनों पहले। 68, the quasi fluid nature of lipids help in किसमें? Lateral movement of protein. The ability to move within bilayer measure its fluidity, कितना फ्लूइड है। Fluid nature of membrane is also important because of functions like, पांच फंक्शंस होते हैं, सेल की growth, formation of intercellular junctions, Secretion, endocytosis and cell division. पहला क्या, सेल की ग्रोथ कराने के लिए ज़रूरी है, क्योंकि अगर फ्लूइड नहीं होगा, रिजिड होगा तो सेल बढ़ेगी कैसे, राइट। इंटरसेलुलर जंक्शन है ना, जो आदमी फ्लूइड होता है वो ज़्यादा अच्छे जंक्शन बना पाता है, मतलब रिलेशंस बना पाता है आसपास के लोगों के साथ। कोई रिजिड आदमी है तो वो बात नहीं करता दूसरे से, राइट। तो फ्लूइड होना ज़रूरी है। दूसरी बात, सिक्रीशन, एंडोसाइटोसिस और सेल डिवीजन। तो ये अपने को याद रखना है कि सिक्रीट करने में मदद करेगा। एंडोसाइटोसिस, कोई सामान आएगा तो अंदर आसानी से ले लेगा। अब कोई रिजिड आदमी है, है ना, कन्वेंशनल आदमी है, तो घर में आने नहीं देता बाहर का सामान, कहेगा नहीं इसमें कुछ भी हो सकता है, मैं नहीं लूँगा। लेकिन कोई फ्लूइड है तो आने देगा, राइट। और फिर उसी हिसाब से सिक्रीट भी करेगा, भाई किसी और को भी देगा तो वो भी उसका ले लेगा सामान, तो देना भी आसान रहेगा। तो लेन देन आसान रहेगा और सेल डिवीजन भी आसान रहेगा। ऐसे लोग आगे बढ़ के अच्छा डिवाइड करते हैं। डिफाइन ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस क्या होता है? Movement of water by diffusion through a semi permeable membrane. Example of active transport जो हमारे बॉडी में देखा जाता है, एन ए प्लस के प्लस का पंप जो होता है। Cell wall is present in dash and dash, fungi और प्लांट्स में देखता है। सेल वॉल के फंक्शन क्या होते हैं? चार फंक्शन होते हैं जी। पहला तो give the shape to the cell, protect cell from mechanical damage and infection. तीसरा help in cell to cell interaction. तो सेल वॉल एक ऐसा वो है रिजिड आदमी जो प्रोटेक्ट करके रखेगा, लेकिन सेल टू सेल इंटरेक्शन भी करवाएगा। मतलब वो होते हैं ना बिल्कुल ऐसे वाले पापा होते हैं कि भैया ठीक है मैं प्रोटेक्ट बहुत करूंगा, बिल्कुल मैं अपनी लड़की को शेप दूंगा, और लेकिन ज़रूरत पड़ने पे इंटरेक्शन भी कराऊंगा, क्योंकि बिल्कुल ही, अ, ख़त्म नहीं करना है। Algae cell wall is made up of किन चार चीज़ों के बना होता है एल्गी सेल वॉल? तो cellulose, galactans, mannans and minerals like C A C O three. In other plants it consist of क्या चार चीज़ें? इसमें सेलुलोज होगा, हेमी सेलुलोज होगा, पेक्टिन्स होगा और प्रोटीन्स होगा। The secondary wall is formed on the outer inner side of the cell wall. Answer is inner side में। The middle lamella is a layer mainly of किस चीज की? कैल्शियम पेक्टेट की। फंक्शन ऑफ मिडिल लैमेला क्या होता है? Hold different neighbouring cells together, neighbouring cells को साथ में टुगेदर रखता है। Dash and dash may be transverse by dash which connect the cytoplasm neighbouring cells. Cell wall और मिडिल लैमेला, ठीक है, may be transferred by plasmodesmata. Endomembrane system include, क्या चार चीजें इंक्लूड होती हैं? E R, Golgi complex, lysosome और वैक्यूल्स। इनको याद रख सकते हैं G E R L B.
G E R L V ये निमोनिक है। Golgi apparatus, endoplasmic reticulum, ribosome और लाइसोसोम और वैक्यूल। ठीक है, तो इसमें जी मतलब हमारा क्या है, गोल्गी एपरेटस, ई आर मतलब हमारा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, लाइसोसोम और वैक्यूल, चारों चीजें आती हैं। याद रखें एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में राइबोसोम नहीं आता, कभी भी गलती से राइबोसोम मत लिख देना, इधर ई आर एक साथ लिया जाता है, not it is not ribosome. Functions are not coordinated in endomembrane system, true और false? Answer is false. The E R divide the intracellular space into dash and dash, तो किसमें, हमारा ल्यूमिनल और एक्स्ट्रा ल्यूमिनल में। Endoplasmic reticulum with ribosome is called, क्या बोला जाता है, आर ई आर बोला जाता है। In absence of ribosome it is called, क्या बोलते हैं, एस ई आर बोलते हैं। Dash is frequently observed in the cell actively involved in protein synthesis and secretion, कौन, आर ई आर या S E R? R E R. R E R continuous with nuclear membrane के साथ होते हैं। एस ई आर फंक्शन क्या होते हैं, दो फंक्शन होते हैं एस ई आर के, एक तो होता है synthesis of lipids and steroids, दूसरा डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ ड्रग्स। इसलिए हमेशा जब भी तुम पढ़ोगे तो तुम्हें पता चलेगा लिवर में बहुत ज़्यादा एस ई आर होता है, क्योंकि लिवर का काम डिटॉक्सिफिकेशन होता है। Dash in year dash observe densely stain reticular structure near the nucleus. तो कैमिलियो गोल्गी साहब थे, 1898 में उन्होंने देखा कि भैया रेटिकुलर, अ, स्ट्रक्चर है नियर द न्यूक्लियस। उस टाइम पे इंडिया में लोग बस लड़ाई लड़ाई करते रहते थे, आलतू फालतू काम, और तब तक देखो विदेशों में क्या क्या लोग करते थे। Golgi bodies consist of dash shape dash और डैश, तो क्या शेप, डिस्क, ठीक, डिस्क शेप, सेक्स और cisternae. The sacs and cisternae are of dash mu metre diameter, तो 0.5 से 1 mu metre. They are stained parallel या perpendicular to each other, answer is parallel होते हैं। डैश और dash face is convex and dash और डैश फेस इज कॉन्केव, तो हमारा सिस और जो फॉर्मिंग फेस होता है वो कॉन्वेक्स होता है, और हमारा जो ट्रांस फेस होता है या उसको हम क्या बोलते हैं, मैच्योरिंग फेस बोलते हैं, वो कॉन्केव होता है। Cis and trans face of the organelle are entirely different, answer is true. Cis and trans face are not interconnected, answer is false. Golgi apparatus के फंक्शन क्या होते हैं, packing, modification and transportation. Packing, modification, transportation, PMT जो पहले होता था। Material are package in the form of, कैसे, वेसिकल्स के फॉर्म में। Material fuse with dash face of Golgi apparatus and emerge from dash face, तो सिस फेस से फ्यूज करेंगे, ट्रांस फेस से इमर्ज कर जाएँगे। Golgi apparatus is important site for formation of glycoprotein and glycolipid, ये बहुत पूछा जाता है NEET में। Lysosome are found by the process of packing in Golgi bodies. Lysosome are rich in कौन से enzyme, hydrolytic enzyme.
Its enzyme are optimally active at acidic या basic pH, acidic pH. Vacuole contain क्या चार चीजें? तो चार चीजें जो होती हैं, पहला होता है वाटर, तो sap, excretory product and non useful material, जो भी उल्टा सीधा होता है वो डाल देते हैं वैक्यूल में। वैक्यूल मेम्ब्रेन को क्या बोलते हैं? टोनोप्लास्ट बोलते हैं। In plant cell vacuole can occupy up to dash percent of volume, कितना? 50% वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर सकता है। टोनोप्लास्ट का फंक्शन क्या है जी? Facilitate transport of a number of ions and other material against concentration gradient into vacuole. Against concentration gradient के number of ions and other material कौन कराएगा? टोनोप्लास्ट कराएगा। Concentration of ions is higher in cytoplasm than vacuole, सही बात है क्या? Answer is false. In dash contractile vacuole is important for, in amoeba किस चीज के लिए? एक्सक्रीशन के लिए। In dash food vacuole are important by engulfing the food particles, protist में ऐसा होता है। माइटोकॉन्ड्रियन प्लास्टिड्स की बात करते हैं, mitochondria stained by Janus green, तो मैं हो सकता है NCERT की मेन थ्योरी में ना मिले ये, बट ये समरी में दिया है। 111, it is dash shape with diameter of dash mu metre. तो माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है हमारा वो सॉसेज शेप होता है, ठीक है। डायमीटर क्या होता है? 0.2 से लेके 1 म्यूमीटर होता है। एवरेजली इसका डायमीटर 0.5 म्यूमीटर होता है, ठीक। Its length is dash to dash, कहाँ से कहाँ तक? 1 म्यूमीटर से लेके 4.1 म्यूमीटर तक लेंथ जाती है। इनर कंपार्टमेंट को हम बोलते हैं matrix, and inner membrane forms a number of infolding on cristae, crista crista है ना, क्रिस्पी क्रिस्पी। क्रिस्टे के फंक्शन क्या होते हैं? इंक्रीज करता है सरफेस एरिया को। RNA is absent in mitochondria, mitochondria में आरएनए नहीं होता क्या? आंसर इज फॉल्स भाई साहब, आरएनए में तो बहुत होता है। Plastids are found in plant cells and किसमें? यूग्लिनॉइड्स में मिलते हैं हमें। Mitochondria is larger in size than plastids, सही है क्या? फॉल्स है। माइटोकॉन्ड्रिया छोटा होता है प्लास्टिड से। Three types of plastid are, कौन कौन से मिलेंगे हमें? क्लोरोप्लास्ट मिलेंगे, क्रोमोप्लास्ट मिलेंगे और ल्यूकोप्लास्ट मिलेंगे। क्लोरोप्लास्ट कंटेन पिगमेंट कौन से दो? क्लोरोफिल और carotenoids. Chromoplast have dash soluble dash type of pigment like, तो क्रोमोप्लास्ट में हमें फैट सॉल्युबल पिगमेंट मिलेंगे जिनको हम बोलते हैं कैरोटेनॉइड्स। इनका एग्जाम्पल क्या है? Carotene and xanthophyll. Leucoplast are colourful या कलरलेस प्लास्टिड, तो ल्यूकोप्लास्ट जो है बिल्कुल हमारे बेरंगी होते हैं, कोई रंग नहीं होता बेचारों में। इनके फंक्शन क्या होता है? स्टोर करते हैं न्यूट्रिएंट, काम करेंगे तो कहाँ ही रंग बचता है, right. Potato contain which plastid, कौन सा होता है? अमाइलोप्लास्ट होता है। Tell three types of leucoplast and their function. तो पहला जो है हमारा क्या है? अमाइलोप्लास्ट है। अमाइलोप्लास्ट क्या करेगा? स्टोर स्टार्च, ठीक। दूसरा हमारा इलियोप्लास्ट, इलियोप्लास्ट। अब इलियो, इलियो, इलियो तुम बोलोगे तीन चार बार तो इलियो ऑयल, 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 ऑयल आवाज आएगी, ठीक है। तो ये क्या करता है? ये ऑयल और फैट को जो है स्टोर करता है। स्टोर क्या करता है? ऑयल और फैट को।
इसके बाद आता है एरिलोप्लास्ट। एरिलोप्लास्ट क्या है? एरिलोन लेयर, एरिलोन लेयर में क्या चीज रिच होती है? मॉर्फोलॉजी में पढ़ाया था मैंने। एरिलोप्लास्ट में एरिलोन लेयर आ रही है। एरिलोन लेयर किस चीज में रिच होती है? प्रोटीन में, ठीक। तो ये हमारे प्रोटीन रिच हो जाएगा, प्रोटीन को कंटेन करेगा, स्टोर करेगा किसको? प्रोटीन को। Majority of chlorophyll are found in dash cells. कौन से? मीजोफिल सेल में मिलेगा। लेंथ एंड विड्थ आर कितनी होती है? लेंथ जो होती है five to ten mu metre and width two to four mu metre. Shape of chloroplast पांच तरीके होते हैं, नहीं आएगा NEET में कभी, फिर भी बता देता हूँ। Lens shaped, oval shaped, spherical, discoid और रिबन लाइक भी होता है। One chloroplast per cell is present in किसमें? क्लेमाइडोमोनास में। Mesophyll cell have dash to dash chloroplast per cell, कितने? Twenty to forty chloroplast. Matrix in mitochondria is analogous to dash in chloroplast, तो stroma in chloroplast. The outer membrane is relatively less permeable, सही है क्या? Answer is false. अंदर सिक्योरिटी ज्यादा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? तो अंदर वाली लेस परमिएबल होती है, बाहर वाली तो चलता है काम। Thylakoid arrange in stack to form, क्या बनाएगा? ग्रेना बनाएगा। Thylakoid of different grana are connected by stromal lamella से। The membrane of thylakoid enclose space called lumen. Stroma contains enzyme required for the synthesis of carbohydrate only, ऐसा है क्या? Answer is totally false, because carbohydrate और प्रोटीन दोनों के स्टोरेज में काम करता है जी। It contains single standard DNA, ऐसा है क्या? Answer is false, double standard DNA होता है। Both chloroplast and mitochondria have ribosomes. कौन से राइबोसोम्स होते हैं? सेवेंटी एस राइबोसोम्स होते हैं। They were observe by dash in year dash. कौन साहब थे? जॉर्ज पैलेट थे, 1953 में उन्होंने देखा था इसको। They are compose of dash and dash, तो किन किन चीजों का? Protein and RNA. Here S is dash units, stand for dash coefficient. तो स्वेडबर्ग यूनिट बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं? स्वेडबर्ग यूनिट। सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट होता है। Svedberg unit directly and indirectly measure dash and dash of ribosome. तो इनडायरेक्टली मेजर करता है क्या? डेंसिटी एंड साइज को। 70 S ribosome sub unit are dash and dash, tell the types of RNA in each sub unit. तो कुल मिला के कुछ नहीं, सेवेंटी एस की जो सब यूनिट होगी फिफ्टी एस और थर्टी एस होगी। थर्टी एस में क्या होता है, इसमें कौन सा आर आर एन ए होता है, तो ये पूछ लिया जाता है थर्टी एस में आर आर एन ए जो हमें मिलेगा, याद करेंगे सिक्सटीन एस आर आर एन ए होता है, सिक्सटीन एस आर आर एन ए। और फिफ्टी एस में जो हमें आर आर एन ए मिलेगा that is twenty three S and five S R R N A, ठीक। अच्छा जी, एटी एस में क्या क्या सीन रहेगा, तो एटी में सिक्सटी और फोर्टी रहेगा सब यूनिट्स। और जो हमें सिक्सटी में क्या मिलेंगे, सिक्सटी में we will get eighteen S R R N A, और फोर्टी में we will get, forty S में we will get twenty eight S, five point eight S and five S R R. थोड़ा सा आउट ऑफ NCERT है बट जानना अच्छी बात है। An elaborate network of filamentous proteinaceous structure present in cytoplasm is called, क्या बोला जाता है जी? साइटोस्केलेटन बोला जाता है।
साइटोस्केलेटन के फंक्शन क्या है? मैकेनिकल सपोर्ट देगा, मोटिलिटी देगा, maintenance of the shape of the cell देगा, ठीक। Dash and dash have hair like outgrowth on cell membrane, cilia and flagella, ये हेयर लाइक आउटग्रोथ होती है। Prokaryotic and eukaryotic flagella structurally similar, ऐसा होता है क्या? False. Cilia and flagella are not covered with plasma membrane, answer is false, covered होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन से। देयर कोर इज कॉल्ड, क्या बोला जाता है? एक्सोनीम बोला जाता है। Axoneme possesses number of microfilaments running parallel to the long axis. Answer is, answer is क्या, क्या आएगा बताइए? आंसर इज फॉल्स। माइक्रोफिलामेंट्स नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा microtubules. The axoneme है डैश नंबर ऑफ माइक्रोट्यूब्यूल्स, कितनी होती हैं? आंसर इज बताइए क्या होता है? 18 नंबर होती हैं। Arrange radially and dash number located in centre, कितनी लोकेटेड होती है सेंटर में? दो होती हैं। Such arrangement is called 9 plus 1 is 9 pairs are laterally arranged and 1 pair is centrally located. देखो 9 पेयर तो लेटरली हो गए, राइट, ये हमें दिख रहा है, और 1 पेयर सेंट्रली हो गया, तो 9 प्लस 1 बोलेंगे ना? बिल्कुल नहीं बोलेंगे, 9 प्लस 2 ही बोलते हैं। The central tubules are connected by dash and is enclosed by dash. Connected by किस चीज से? ब्रिजेस से। Enclosed in central sheath. The central sheath is connected to one of the tubules of each perpendicular doublets by a dash. किस चीज से? रेडियल स्पोक से। Total number of radial spoke in cilia are 9 होते हैं। The peripheral doublets are also interconnected by किस चीज से? Linkers. Both the cilium and flagellum emerge from dash like structure called, तो centriole like structure called basal bodies. Centrosome and centriole की बात करें, सेंट्रोसोम कंटेन क्या? दो सेंट्रियोल होते हैं इनके अंदर। Centrosome are surrounded by dash called dash amorphous pericentriolar material. The centriole lie perpendicular या parallel to each other? Answer is perpendicular to each other. In organization called cartwheel appearance. Cartwheel appearance होता है इसमें। अरेंजमेंट कैसा होता है? 9 प्लस 0 टाइप होता है। सेंट्रियोल हैव 9 इवन या अनइवन स्पेस पेरिफेरल फाइब्रिल्स, तो आंसर इज इवन स्पेस होता है ऑफ डैश प्रोटीन। कौन सा protein? Tubulin protein. Each peripheral fibril is a doublet. Answer is false. यहाँ पे ट्रिपलेट मिलते हैं, ये ट्रिपलेट तुम्हें दिख रहे होंगे, ये इस तरीके से triple triple. The adjacent triplet are not linked, ऐसा होता है क्या? फॉल्स, दे लिंक्ड होते हैं। देखो ये तुम्हें दिख रहे हैं लिंक होते हैं। The central part of centriole is called dash which is connected with peripheral triplets by dash. तो सेंट्रल पार्ट बोलते हैं हब को, कनेक्टेड बाय रेडियल स्पोक्स। तो ये रेडियल स्पोक्स है, तुम्हें दिख रहा होगा, ये हब है हमारा, ये रेडियल स्पोक है। Hub and spokes are made of protein तो बना है simple. Centriole form basal body of cilia और फ्लैजिला, ठीक। दूसरा स्पिंडल फाइबर बनाता है।
Nucleus was first described by dash in year dash. कौन साहब थे? रॉबर्ट ब्राउन थे, 1831 में बताया था। The material of nucleus was stained by acidic या basic dyes and given the name dash by dash. तो हमने इसको बेसिक डाई से, अ, किया स्टेन और क्रोमेटिन नाम दिया गया by Fleming. The interphase nucleus have nucleoprotein fibres called chromatin. What is perinuclear space? Space between the two membranes of the nucleus. The outer membrane remain continuous with किसके साथ? किसके साथ रहेगा? ईआर के साथ, अभी बताया था। Movement of dash and dash take place through nuclear pore. किसका? आरएनए का और प्रोटीन्स का। न्यूक्लियोप्लाज्म कंटेन क्या दो चीजें होती हैं? न्यूक्लियोप्लाज्म में हमारे पास न्यूक्लियोलस होता है और क्रोमेटिन होते हैं। न्यूक्लियोलाई या डैश शेप स्ट्रक्चर, कौन सा? स्पेरिकल शेप होता है। Nucleoli are membrane bound, answer is false. Active ribosomal, active ribosomal RNA synthesis occur in किसमें होता है बताइए? Active ribosomal RNA synthesis occur in किसमें होता है? न्यूक्लियोलस में होता है। Chromatin contain a non histone protein, सही बात है क्या? यस ट्रू है। क्रोमेटिन कंटेन कौन कौन से चार प्रोटीन हमारे पास होते हैं? तो पहला तो देखो हिस्टोन्स होते हैं, ठीक है। फिर हमारे पास क्या होता है? डीएनए होता है, फिर नॉन हिस्टोन प्रोटीन होते हैं और आरएनए होता है। चार चीजें होती हैं, DNA, RNA, histone, non histone. Human DNA कितना लॉन्ग होता है? 2 मीटर लॉन्ग होता है। Primary constriction is called centromere. On the side which, uh, this shape structure dash are present, kinetochores are present. Few chromosomes have staining या नॉन स्टेनिंग सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन। तो हमेशा याद रखें जो सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन होता है that is always non staining. The location of secondary construction may change, answer is false, same रहती है। Secondary construction give the appearance of satellite, satellite बन जाता है। Microbodies are not membrane bound, answer is false, membrane bound होता है। एग्जाम्पल क्या है? तीन, peroxisomes, spherosomes, right, and glyoxysome, glyoxysome. Diagram करते हैं फटाफट से। तो ये हमें क्या दिखाया जा रहा है बताइए, क्या दिखाया जा रहा है? ये हमें क्रोमोसोम के अलग-अलग मॉर्फोलॉजी दिखाई जा रही है। ए जो है हमें मेटासेंट्रिक है, B is telocentric, C is sub metacentric and D is acrocentric, ठीक, एक्रोसेंट्रिक। ये NEET में आ चुका है, पिछले साल ही आया था। इसमें एक्स क्या है? एक्स इज सैटेलाइट, वाई क्या है? सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन, एंड जेड क्या है? सेंट्रोमियर।
अभी पढ़ा था। चलो भैया ये हमारा क्रोमोसोम दिख रहा है हमें, ठीक है। इसमें क्या बताया जा रहा है भैया बताओ, ये हमारा डिगा की जो टेल है ट्वेल्व है, क्या बताया जा रहा है, काइनेटोकोर बताया जा रहा है। ये न्यूक्लियस है हमारा, ठीक है। इसमें हमें ए क्या बताया जा रहा है, ये न्यूक्लियोप्लाज्म है, बी इज न्यूक्लियोलस इतना बड़ा, सी इज न्यूक्लियर पोर, यहाँ से पोर है, यहाँ से बाहर निकलेगा प्रोटीन और आरएनए, एंड डी क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है। ये जो डायग्राम है NEET NCERT में नहीं है, बट फिर भी पता होना चाहिए क्योंकि किस चीज़ का डायग्राम है बताओ, किस चीज़ का है, सेंट्रियोल का है, ठीक। What is a pericentriolar satellite है ये। बी क्या है, B is C A connective, C और ए का कनेक्टिव। What is, क्योंकि सी और ए का कनेक्टिव देखो ये ए बी सी है, ठीक, और फिर यहाँ से फिर से ए कनेक्ट होता है, तो ये और ये का कनेक्टिव जो है वो बी है हमारा। फिर सी क्या है हमारा, सिंपली ट्रिपलेट ट्रिपल है, ठीक। डी इज सेंट्रल हब जिसको सेंट्रल रॉड बोलते हैं। ई जो हमारा है वो स्पोक्स हैं, और एफ हमारा जो कार्टव्हील अपीयरेंस दोनों देते हैं मिला करके। सेम कहानी इसमें डेगा क्यू नाइन में, ए हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, बी हमारे पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं, C is our inter doublet bridge, doublet के बीच में जो ब्रिज है वो सी है। डी क्या है, central microtubule, central microtubule. What is E, E is our radial spoke, radial spoke. F is central sheath. Ribosome क्या बताया जा रहा है यहाँ पे, लार्जर सब यूनिट है, ये स्मॉलर सब यूनिट है, ये राइबोसोम का डायग्राम है। ये डायग्राम की बात करें तो ये क्लोरोप्लास्ट का डायग्राम है। ए हमारी आउटर मेम्ब्रेन, बी हमारी क्या है, B is inner membrane, C is grana, D is thylakoid and E is stromal lamella, जो कनेक्शन होते हैं, ठीक है, जो कनेक्शन तुम्हें देख रहे हैं। माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें तो ए हमारा आउटर मेम्ब्रेन है, NEET में आ चुका है, तो डायरेक्टली पूछ ली गई थी इसकी labelling. What is B, inner membrane है। सी क्या है हमारा, सी इज मैट्रिक्स बोलते हैं, ठीक। D is our inter membrane space, जहाँ पे पूरा, अ, वो बनता है, एच प्लस का एक्युमुलेशन होता है। एंड ई क्या है हमारा, क्रिस्टा बोलते हैं इस चीज़ को, क्रिस्टा, इस फोल्डिंग्स को क्रिस्टा बोला जाता है। ये हमारा गोल्गी एपरेटस, ये भी NEET में आ चुका है बहुत बढ़िया अच्छे तरीके से। इसमें एक्स हमारा क्या है, सिस्टर्नी है। फिर ये भी आ चुका है NEET में। डिगा क्यू फोर क्या चीज़ है ये, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। ए हमारा न्यूक्लियस, बी हमारा nuclear pore, C is R E R, ये जो है आर ई आर है, इस पर राइबोसोम लगा हुआ है, ठीक। डी जो है राइबोसोम की लेबलिंग है, राइबोसोम को बताया जा रहा है। और ई हमारा एस ई आर है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ये हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, इसकी लेबलिंग अगर हम देखें, what is A, A is sugar, ठीक, B is peripheral protein, C is phospholipid bilayer का स्ट्रक्चर होता है। आ गया ए बी सी। डी क्या है हमारा? इंटीग्रल प्रोटीन है। और ई क्या है हमारा? कोलेस्ट्रॉल है। पूछा जा चुका है बेटा NEET में, क्योंकि ये आजकल यही चल रहा है, सब चीज़ें आनी चाहिए। देखा कि टू की बात करते हैं, इसमें फटाफट फटाफट बोलते जाऊंगा, देखते जाओ। ए है microvilli, B is plasma membrane, C is centriole, D is peroxisome, D is peroxisome, याद रखें पेरोक्सिसोम है D. What is E? E is lysosome, F is ribosome, G is mitochondria, H is R E R, I is cytoplasm, J is nucleus, K is nucleolus, L is हमारा nuclear envelope, M is S C R and N is Golgi body. आते हैं प्लांट सेल में। प्लांट सेल में ए क्या है? A is R E R, B is nucleus, C is nucleolus, D is Golgi apparatus, E is nuclear envelope, F is plasma membrane, G is vacuole, H is middle lamella, I is cell wall, J is mitochondria, K is ribosome, L is chloroplast, M is cytoplasm, N is peroxisome, O is microtubule, P is plasmodesmata, Q is S C R and R is lysosome. ठीक, लाइसोसोम हमारा आर है। तो ये इतना लेबलिंग इतना घुस के नहीं पूछते हैं, बट ठीक है यार, मतलब एक बार सुनना बुरा नहीं है। Thank you everyone for listening to me. मिलते हैं यार फिर नेक्स्ट सेशन में। ऑल द बेस्ट, लगे रहो, मचाते रहो।